नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि अभी की ताज़ा खबर जो है आपके लिए इस वीडियो में जो है ले लेके आया हूं। तो हिमाचल प्रदेश में अभी अभी आया एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज, तो अब जो है 67 पहुंचा आंकड़ा। तो हिमाचल प्रदेश में जो है दिन प्रतिदिन जो है कोरोना वायरस के जो है पॉजिटिव केस जो है बढ़ते जा रहे हैं। तो चलिए पूरी जानकारी बताते हैं हम आपको इस वीडियो में कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको आगे भी जो है आने वाली जो भी BREAKING NEWS हम लेके आएंगे वो आपसे छूट ना पाए। तो जल्द से जल्द चैनल को SUBSCRIBE करें और जिन्होंने जो है अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कोरोना वायरस, हिमाचल में एक और पॉजिटिव, 67 पहुंचा आंकड़ा। तो हिमाचल में कांगड़ा जिले में कोरोना का नया मामला। कांगड़ा जिले में जो है दिन प्रतिदिन जो है कोरोना के मामले जो है बढ़ते जा रहे हैं। अब तक प्रदेश में 67 कोरोना पॉजिटिव मामले दर्ज। राज्य में छब्बीस जो है सक्रिय केस, 35 लोग स्वस्थ होकर घर चले गए हैं। कोरोना से हिमाचल में 2 लोगों की जो है हुई है मौत। तो हिमाचल में कोरोना महामारी लगातार बढ़ती जा रही है। प्रदेश में एक और कोरोना संक्रमित सामने आया है। बुधवार को पॉजिटिव नि-, निकला 29 वर्षीय युवक कांगड़ा जिले के पालमपुर के ककरेल का रहने वाला है। यह युवक वायरस की चपेट में कहां से आया, इसका पता लगाने में प्रशासन जुट गया है। युवक 29 अप्रैल को गुरुग्राम से लौटा था। कांगड़ा जिले में अब तक जो है कोरोना के कुल 16 मामले जो है सामने आ चुके हैं, जिनमें से एक्टिव केस जो है 11 हैं। तो आगे उन्होंने बताया है प्रदेश में अब कोरोना वायरस के संक्रमित मामलों की जो है संख्या 26 पहुंच गई है। तो राज्य में अब तक जो है 67 कोरोना पॉजिटिव मामले आ चुके हैं। कोरोना से 2 की मृत्यु हुई है और 35 लोग जो है स्वस्थ होकर घर चले गए हैं। 4 लोग हिमाचल के बाहर चले गए हैं। राज्य में अब तक जो है 24,776 लोगों को निगरानी में रखा गया है। इनमें से जो है 7551 लोगों ने 28 दिन की जरूरी निगरानी अवधि को पूरा कर लिया है और वह सभी स्वस्थ हैं। राज्य में अब तक जो है 13,107 लोगों की कोरोना को लेकर जो है जांच की गई है। वहीं सिरमौर जिले में औद्योगिक क्षेत्र काला अम्ब में चल रहे एक उद्योग के उद्योगपति का जो है भतीजा पंजाब के अम्बाड़ा में कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। उद्योगपति कामकाज के सिलसिले से जो है काला आम आता रहता है। प्रशासन ने ऐतिहासिक जो पिछला जो उसका जो है औद्योगिक में कार्य करते सभी मंजूरों मजदूरों को इस और कर्मचारियों के सैंपल लेने शुरू कर दिए गए हैं। सभी को क्वारंटीन कर लिया गया है। तो ये थी आज की अभी की ताज़ा खबर। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें ताकि आपको आगे भी जो हम टाइम टू टाइम जो है BREAKING NEWS लेके आते रहते हैं तो आप उनको जो है मिस ना करें। तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें औरों के साथ भी, ताकि उनको पता चल सके कि हिमाचल प्रदेश में जो है 67 जो है आंकड़ा पहुंच चुका है कोरोना वायरस का। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।